हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मेरा नाम है साहिल, स्वागत है आप सभी का हमारे Education With Sahil हम। तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप लोगों का मैं सवालों का जवाब दूंगा। मेरे पास कई कमेंट्स आ रहे थे कई दिनों से, एंड मेरे व्हाट्सएप पे भी पर्सनली मैसेज पूछे जा रहे थे कि इसका जवाब क्या होगा, इसका जवाब क्या होगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो करीब इस वीडियो में मैंने 20 क्वेश्चंस को शामिल किए हैं। शायद आपके भी मन में ये डाउट हो, तो अगर आप लोग इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। जो कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाना क्वेश्चंस ये है कि सर इस बार मेरा ग्रेजुएशन फाइनल ईयर है, एग्ज़ाम हुआ नहीं तो हम लोगों को कैसे होगा? क्योंकि जो आपकी काउंसलिंग होती है ना, उसमें अगर आपका अपीयर होता है तो उसमें आपकी जब तक रिजल्ट अपलोड नहीं की जाती तब तक आपकी काउंसलिंग नहीं होती। तो आपको क्या करना होगा अगर एग्ज़ाम नहीं होता है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें, सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। अगर आप लोगों के मन में इस वीडियो को देखने के बाद भी कोई क्वेश्चन हो, अदर क्वेश्चन हो, तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट करके। अगर आप लोगों को पर्सनली पूछना है तो नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप हमसे कोई भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, अंजलि चौधरी जी के द्वारा क्वेश्चन पूछा गया था कि गुड इवनिंग सर, मैं और मेरी सिस्टर दोनों ने बीएड का फॉर्म डाला था, तो क्या हम दोनों को अलग-अलग इनकम सर्टिफिकेट बनवाना होगा या एक ही से ही काम चल जाएगा? प्लीज़ रिप्लाई ज़रूर करें क्योंकि मैं बहुत कंफ्यूज हूँ। तो देखिए, आप दोनों लोगों को अलग-अलग इनकम सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा क्योंकि जो आपकी स्कॉलरशिप है अलग-अलग आएगी, ठीक, अलग-अलग बैंक अकाउंट में आएगी, तो आपको अपने नाम से बनवाना पड़ेगा अलग-अलग, ठीक है, तो आपको अलग-अलग बनवाना पड़ेगा, ये 100%, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया था। ये क्वेश्चन पूछा गया था दिव्या की तरफ से कि सर बीएड एंट्रेंस का फॉर्म कितनी बार अप्लाई कर सकते हैं, बता दीजिए, ये मेरा सेकंड अटेम्प्ट है। तो देखिए फाइनल हम बात करते हैं, इस एग्ज़ाम में कोई लिमिट नहीं कि आप इतनी बार अटेम्प्ट कर सकते हैं, आप क्या जितना भी मन हो आप दे सकते हैं, ठीक है। वैसे तो इसमें इतनी फीस होती है तो कोई ज़्यादा इसमें फॉर्म फिलअप नहीं करता, एक दो बार में उनका एडमिशन हो जाता है, तो आप इसमें कई बार फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है, कोई इसमें टाइम नहीं कि इतनी बार आप लोग दे सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, सिंकू कुमारी की तरफ से क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन सर फीस एक ही बार में जमा करना होगा? तो देखिए अगर आपकी कैटेगरी ओबीसी है, ठीक, जनरल है, ठीक, या एससी एसटी कोई भी है, ठीक, अगर आपके फादर्स या मदर्स की गवर्नमेंट जॉब है वार्षिक में, ठीक है, वार्षिक में दो लाख चालीस हज़ार अगर इनकम उनकी ज़्यादा है, ठीक, तो आपकी जो फीस है वो तुरंत ही काउंसलिंग के बाद जमा होगी। मान लीजिए अगर आपकी category S C and S T है, ठीक, अगर आपके फादर्स गवर्नमेंट जॉब नहीं है, आपकी फादर्स की दो लाख चालीस हज़ार इनकम वार्षिक कम होनी चाहिए, ठीक, दो लाख चालीस हज़ार से कम होनी चाहिए, तब आपका फ्री में एडमिशन हो जाता है स्कॉलरशिप बेस पे। अगर आपकी कैटेगरी ओबीसी जनरल है, अगर आपके पिताजी जॉब करते हैं या माताजी आपकी जॉब करती हैं या नहीं करती हैं, आपकी फ़ीस इकट्ठा ही लगेगी, ठीक। आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपकी जनरल ओबीसी कैटेगरी है, आपके घर में जॉब हो चाहे ना हो, आपकी फ़ीस इकट्ठा ही लगेगी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, सर मेरा टीसी और सीसी वन ईयर ओल्ड है, चलेगा क्या, प्लीज़ रिप्लाई। तो देखिए आपकी टीसी कितनी भी पुरानी हो, ठीक, वो आपकी चलेगी, ठीक, क्योंकि टीसी तो बार बार बनवाई नहीं जाती, तो टीसी आपकी हंड्रेड परसेंट वही लगेगी जो आपके पास होगी। टीसी आप लोग बाद में भी जमा कर सकते हैं, कोई आपको ज़रूरी नहीं होता, आप फॉर्म वगैरह भर के आप टीसी बाद में भी जमा कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद ये श्वेता सिंह की तरफ से क्वेश्चन पूछा गया था, सर जनरल का जाति लग लगता है क्या? तो देखिए जनरल का जाति नहीं लगता है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट नहीं बनता है इनका, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया था, सर जब काउंसलिंग होगी या हमको वहाँ जाना होगा कि नहीं, मुझे कन्फ्यूजन है। तो देखिए आपकी जो काउंसलिंग होती है वो आपके द्वारा भी की जा सकती है या आप लोग साइबर कैफ़े भी जाके करवा सकते हैं। ज़्यादातर मोबाइल से ही हो जाता है, इसमें फ़ीस कटानी पड़ती है पचपन सौ रुपये, तो अपने से भी कटवा सकते हैं या आप लोग साइबर कैफ़े भी जाके कटवा सकते हैं। आप लोग प्रिंट अपना निकलवा के रख लीजिएगा। प्रिंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काउंसलिंग एंड अलॉटमेंट लेटर जो आपका निकलता है उसकी कॉपी आप लोग ज़रूर रखिएगा, क्योंकि एडमिशन में वो लगता है, ठीक। काउंसलिंग की फ़ोटो कॉपी जो निकलती है ना उसको ज़रूर रखिएगा, अपने द्वारा भी किया जा सकता है। नेक्स्ट जो है टीसी पुराने ही चलेगी ग्रेजुएशन की, हाँ बिल्कुल, ये एक बार मैं रिपीट कर चुका हूँ इस क्वेश्चन को, तो टीसी आपकी पुरानी हो चल जाएगी, ठीक। नेक्स्ट है, सर मैं बीएड प्राइवेट से करना चाहता हूँ, मैं एससी कैटेगरी से हूँ, क्या मेरा स्कॉलरशिप आएगा? तो देखिए आप चाहें प्राइवेट कॉलेज से करें या गवर्नमेंट कॉलेज से, अगर आपकी कैटेगरी एससी है, एसटी है, ठीक, आपके फादर्स या मदर्स की गवर्नमेंट जॉब नहीं है तो आपकी हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप आएगी, ठीक।
क्लियर हो गया होगा। अगर आपके मदर्स फादर्स की जॉब नहीं है, गवर्नमेंट जॉब, ठीक, अगर है भी, अगर उनकी वार्षिक आय जो है दो लाख चालीस हज़ार से कम होगी तो भी आएगी, ठीक, हंड्रेड परसेंट। अगर आपका फॉर्म सही फिलअप होता है तो आपकी स्कॉलरशिप हंड्रेड परसेंट आएगी, अगर आपकी कैटेगरी S C S T है, कोई भी कॉलेज हो आपकी स्कॉलरशिप आएगी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, क्या पूछा गया था आप लोग देख सकते हैं। सर मिनी एसबीआई की ब्रांच में अकाउंट खुला है नाइन्थ क्लास से, क्या वो चल जाएगा? जी हाँ, बिल्कुल चल जाएगा। अगर आपका वो अकाउंट जीरो बैलेंस का हो तो आप लोग उसको एक बार रेनुअल करवा लीजिए, एक हज़ार दे के आप लोग उसको पैसे वाला करवा लीजिए, एक एप्लीकेशन लिख के आप लोग बैंक में मेन ब्रांच में आप लोग जाके उसको संपर्क करिए, आपका उनसे बात करिए कि हमें जीरो बैलेंस में नहीं रखना है, वो लोग आपका कर देंगे, ठीक। जीरो बैलेंस में क्या होता है, आप लोग काउंसलिंग करवा लेंगे बट आपका स्कॉलरशिप में लफड़ा होता है, ठीक। आपकी स्कॉलरशिप भी आ जाती है बट निकलवाने में आपकी दिक्कत हो जाती है, ठीक। तो आप लोग उसको बैंक जो मेन आपकी शाखा है वहाँ पे आप लोग जाके संपर्क करें। नेक्स्ट क्या पूछा गया था, सर मेरा कास्ट एंड इनकम सर्टिफिकेट 2018 का है, क्या मुझे बनवाना पड़ेगा? तो देखिए कास्ट तो आपका चल जाएगा, इनकम सर्टिफिकेट भी चल जाएगा क्योंकि थ्री ईयर इसकी वैलिड होती है, ठीक। बट मेरे हिसाब से 2018 का आपका बना है, ठीक। क्या चल रहा है 2020, दो साल इधर हो रहे हैं। जो आपकी स्कॉलरशिप आनी है ना वो आनी है 2021 में, ठीक। 21 में आनी है तो तीन साल आपका हो जाएगा। तो इनकम सर्टिफिकेट आप लोग बनवा लीजिए, अभी भी टाइम है। स्कॉलरशिप आप अभी दसमोत्तर वालों का भरा नहीं जा रहा है तो अभी भी एक महीने में भी आपका इनकम सर्टिफिकेट बन जाएगा। इनकम सर्टिफिकेट अगर आपको स्कॉलरशिप लेनी है तो बनवा लीजिए, ज़्यादा खर्च भी नहीं होते हैं, आप लोग जानते ही हैं, पचास से सौ रुपये में बन जाते हैं, आप लोग बनवा लीजिए, ठीक। आप लोग नेट में उसको ज़रूर चेक करवा लीजिएगा, कहीं फर्जी तो नहीं बना के दे दिए हैं, ठीक। तो अभी आप लोग बनवा लीजिए, टाइम है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, sir bank account India post payment bank का चल जाएगा क्या? तो देखिए इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का आपका नहीं चलेगा, अदर आपके बैंक चल जाएंगे, जैसे एसबीआई होगा, बीओबी हो गया, ये सारे बैंक्स आपके चल जाएंगे, ठीक। आप लोग अच्छे बैंक का अकाउंट नंबर दीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जनरल वालों को जाति लगता है? नहीं, अभी इसको मैंने रिपीट किया था, ठीक। ये देख सकते हैं क्या क्वेश्चन, भाई यूपी बीएड की स्कॉलरशिप के लिए मैक्सिमम एनुअल इनकम कितनी होनी चाहिए? दो लाख चालीस हज़ार, ठीक, वार्षिक होनी चाहिए, इससे ऊपर नहीं होनी चाहिए, ठीक। नेक्स्ट क्या है, it is Is it character certificate important for admission? जी हाँ, इंपॉर्टेंट है आपके एडमिशन के लिए कैरेक्टर सर्टिफिकेट। आप लोग कॉलेज जहाँ से ग्रेजुएशन किए हैं, कंप्लीट किए हैं, वहाँ से आपको मिला होगा। अगर नहीं मिला है तो आप लोग जाके संपर्क करें कॉलेज में, आपका मिल जाएगा कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ठीक। ओरिजिनल मिलेगा आपको, वहीं पे लगाना होगा। उसके बाद सर काउंसलिंग में कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगाएं? तो देखिए काउंसलिंग में कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं लगता है, उसमें आपको कॉलेज लॉक करवाना पड़ता है, फीस कटवानी पड़ती है, कॉलेज आपको अलॉट हो जाता है बस। अगर आपका एपीयर था यानी कि ग्रेजुएशन इस बार फाइनल ईयर था तो आपको वही आपकी मार्कशीट अपलोड करनी पड़ती है, ठीक, बस वही आपका डॉक्यूमेंट्स लगता है। बाकी काउंसलिंग में कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं लगते हैं, ठीक। नेक्स्ट है सर मेरा इनकम और डोमिल सर्टिफिकेट 2019 का है, क्या मुझे फिर से बनवाना होगा? नहीं, आप डोमिल यानी कि ये मत बनवाइए, इनकम सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, ठीक, नया ही बनवा के रखिए। सर क्या जिसके फादर्स गवर्नमेंट टीचर की जॉब करते हैं क्या उसकी स्कॉलरशिप नहीं आती? Please reply sir. हाँ बिल्कुल, अगर आपके फादर्स मदर्स कोई भी गवर्नमेंट टीचर हैं या अदर्स बड़ी जॉब है तो उसकी स्कॉलरशिप नहीं आती है, ठीक, चाहे आपका कॉलेज में कहीं भी एडमिशन हो, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन ये लास्ट है, सर ग्रेजुएशन फाइनल ईयर वालों का कैसे एडमिशन होगा, ठीक। तो देखिए ये तो कंफर्म है कि आपकी काउंसलिंग में जैसे इस बार जिनका फाइनल ईयर था तो उनका जो मार्कशीट लगता है ना काउंसलिंग में ही लगता है। जब तक उनका मार्कशीट नहीं अपलोड होता है तब तक उनका काउंसलिंग नहीं होता है। तो देखिए अभी भी कन्फ्यूजन है कि आपका एग्ज़ाम हुआ नहीं है, प्रमोट वाला सिस्टम क्या होगा क्या नहीं होगा। वैसे तो फाइनल ईयर वालों का एग्ज़ाम हंड्रेड परसेंट होगा, बट अभी ये नहीं तय पा, हो पा रहा है कि एग्ज़ाम आपका कब होगा। तो इससे संशय बना हुआ है कि हमारा काउंसलिंग छूट ना जाए। तो देखिए आप लोग टेंशन मत कीजिए, अगर आपका रिजल्ट वगैरह एग्ज़ाम नहीं भी होते हैं तब यूनिवर्सिटी की तरफ से आपके लिए कुछ उपाय किया जाएगा। यस नो का ऑप्शन कुछ आएगा ही, केवल आप ही नहीं है, आप लोगों के साथ कई भी छात्र ऐसे हैं जो कि इस बार उनका फाइनल ईयर था ग्रेजुएशन, तो कुछ ना कुछ गवर्नमेंट एंड यूनिवर्सिटी आप लोगों के लिए करेगी, ठीक। तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, ठीक। आपका एडमिशन होगा, चाहे आपका फाइनल ईयर हो चाहे आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया हो, तो आप लोग टेंशन मत कीजिए, ठीक। तो आपका एडमिशन हो जाएगा। तो अगर आप लोगों के से इनमें से और क्वेश्चंस हो जो आपके क्वेश्चंस ना रहे हों तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक। तो I hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि मैं अपने चैनल पे यूपी बीएड के रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूं जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेगा। तो लाइक करना ना भूलिएगा फ्रेंड्स।
इस वीडियो को शेयर भी करिए। अगर आप लोगों के मन में कोई भी क्वेश्चन हो यूपी बीएड से रिलेटेड तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आप लोगों को पर्सनली पूछना है तो नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप हमसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक thanks for watching. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।